हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिएगा, हम लोगों ने class 10th का जो थ्योरम का सीरीज़ है इसको स्टार्ट किया है, जिसमें हम पहुँच चुके हैं कहाँ पर, तो converse of Pythagoras theorem पर। ठीक है, इसके पिछले वाले वीडियो में हमने क्या देखा था, Pythagoras theorem देखा था, और मैंने आपको बोला था कि वो इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग उसको कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए अभी converse इसका देख लेते हैं। तो ये जो converse है ना, ये Pythagoras theorem का टोटली अपोजिट है, यानी उसका उल्टा है converse of Pythagoras theorem। ठीक है, तो चलो देखते हैं। यहाँ पे हम लोग इसका गिवन पार्ट लिखेंगे और यहाँ पर इसका प्रूव आ जाएगा, टू प्रूव। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पर स्टेटमेंट में क्या दिया गया है और हमें क्या प्रूव करना है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि इन अ ट्रायंगल, देखो मतलब अच्छे तरीके से इसको पढ़ना। यहाँ पे क्या लिखा है, राइट एंगल ट्रायंगल इन्होंने नहीं बोला है, इन्होंने बोला है कि इन अ ट्रायंगल, यानी एक ट्रायंगल में, ठीक है, if the square of one side, यानी एक साइड का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, वो इक्वल होता है sum of the squares of the remaining two sides, यानी जो बचे हुए दोनों साइड्स है उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो फिर वो जो ट्रायंगल है ना, वो कैसा ट्रायंगल होगा, तो राइट एंगल ट्रायंगल होगा। ओके, तो यहाँ पे गिवन क्या है, प्रूफ क्या करना है, तो देखो यहाँ से यहाँ तक आप लोगों का गिवन पार्ट है और ये हम लोगों को प्रूफ करना है। ठीक है, तो क्या दिया गया है कि एक ट्रायंगल में मान लीजिए हमारे पास ये रहा ट्रायंगल ए बी सी। ठीक है, तो इसमें वन साइड का स्क्वायर, तो यहाँ पे हम वन साइड ले लेते हैं ए सी। ओके, यहाँ पे ग्रेटर साइड इनको मेंशन करना चाहिए था, यानी बड़ा वाला साइड का स्क्वायर जो बचे हुए दोनों छोटे वाले साइड से उनके स्क्वायर के सम के इक्वल। ठीक है, नहीं किया ना, पर हम यहाँ पे ए सी ही लेंगे, आप जानते ही हो, दिख रहा है सामने से यही बड़ा होगा। ए सी स्क्वायर ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो जो रिमेनिंग टू साइड्स है ना उनके स्क्वायर के सम के इक्वल हो जाएगा, यानी A B square plus B C का स्क्वायर। ठीक है, तो ये आप लोगों का गिवन पार्ट है। ओके, हमें क्या प्रूव करना है, अगर ऐसा कुछ होता है A C square which is equal to A B square plus B C square, तो फिर हम बोल देंगे कि given triangle is a right angle triangle, यानी कि ये वाला जो ट्राइंगल है ना, मतलब यहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो 90 डिग्री का एंगल बनेगा। यानी ये चीज हम लोगों को प्रूव करना है कि angle A B C which is equal to 90 degree. अगर एंगल ए बी सी 90 डिग्री का, देखो मैं 90 बनाना नहीं है क्योंकि ये तो हमको प्रूव करना है ना, तो हम नहीं बना सकते। ओके, अगर हमने ऐसा ला दिया कि ये वाला जो एंगल है ये है 90 डिग्री का, तो फिर हमें जो प्रूव करना है वो हो जाएगा। अगर ये 90 डिग्री का हुआ तो given triangle is a right angle triangle है ना। इस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। तो ये आपका गिवन है, ये आपका क्या है, टू प्रूव। तो देखो Pythagoras theorem का टोटली अपोजिट है, उसमें क्या था, ये दिया रहता था, हमें ये प्रूव करना होता था। अब देखो इसका अपोजिट हो गया, यानी ये दिया है, मतलब जो हम पहले प्रूव करते थे वो अभी गिवन में है और जो पहले गिवन में था वो अभी टू प्रूव में है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे ना स्टूडेंट्स, पहले तो कंस्ट्रक्शन करेंगे, मतलब एक और यहाँ पे हम लोग ट्रायंगल बनाने वाले हैं। ठीक है, तो ड्रॉ triangle A B C, draw triangle, यहाँ पे कुछ और नाम लिखेंगे ना, तो क्या लिखा जाए, एक्स वाई जेड। ओके, इसका नाम हम लोग लिख देते हैं draw triangle X Y Z. और ये आपको ऐसे ड्रॉ करना है ना, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग सच दैट, समझिएगा ये हमें ऐसे ड्रॉ करना है। इसमें देखो किसको किसको हमें इक्वल लाना है, तो ये जो ट्रायंगल हम बना रहे हैं ना, ये क्या है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी कि एंगल एक्स वाई जेड, मतलब यहाँ पर ना कितने डिग्री का एंगल बनेगा, 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। ये बात हो गई। इसके बाद देखिएगा ये जो ए बी है ना, साइड ए बी जो है ये किसके इक्वल होगा, एक्स वाई के इक्वल होगा। इस तरीके से हमने ये फिगर ड्रॉ किया है कि ए बी जो है वो एक्स वाई के इक्वल होगा, और क्या, और जो बी सी है ना वो किसके इक्वल हो जाएगा, वाई जेड के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये सब कुछ हमने कंस्ट्रक्ट किया। क्या किया हमने, ट्रायंगल बनाया एक्स वाई जेड जो क्या है एक राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी कि यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है। और फिर हमने यहाँ पे क्या बताया कि हमने इस तरीके से इस फिगर को ड्रॉ किया है कि ए बी के इक्वल में क्या है एक्स वाई और बी सी के इक्वल में क्या है वाई जेड। ओके, तो ये सब आप लोगों का कंस्ट्रक्शन है। अब यहाँ से जो इसका प्रूफ है ना वो हम लोग शुरू करेंगे। तो देखो कैसे होगा आपको समझाती हूँ। यहाँ पर हम लोग इसको कैसे प्रूव करेंगे सोचना पड़ेगा अच्छे तरीके से। तो देखो अभी अभी हमने क्या देखा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में कि ये जो हमारा ट्रायंगल है ये क्या है, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी कि इसमें हम लोग Pythagoras theorem का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे कि in triangle X Y Z, triangle X Y Z में एंगल एक्स वाई जेड जो है ये कितने डिग्री का है, ये है 90 डिग्री का। ये कहाँ से लिख दिया, कंस्ट्रक्शन से, तो यहाँ पे हम लिख देंगे फ्रॉम कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो फिर इसमें हम लोग Pythagoras theorem का यूज कर सकते हैं ना। तो Pythagoras theorem क्या होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर। तो बताइए यहाँ पे हाइपोटेनस क्या हो जाएगा, एक्स जेड, यानी कि एक्स जेड का स्क्वायर, ये किसके इक्वल होगा, तो X Y plus X Y का स्क्वायर प्लस वाई जेड का स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक्स वाई का स्क्वायर प्लस एक्स वाई का स्क्वायर प्लस वाई जेड का स्क्वायर। ये बात समझ में आई। और यहाँ पे इसका कारण क्या लिखोगे, कौन सा थ्योरम हमने लगाया, तो Pythagoras theorem लगाया। यहाँ पे लिख देना इसका रीजन Pythagoras theorem, ठीक है। ये बात समझ में आई। अब उसके बाद यहाँ पे आगे देखिएगा एक्स वाई, एक्स वाई के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट, ए बी लिख सकते हैं ना। देखो कंस्ट्रक्शन में हमने क्या बोला था, ए बी किसके इक्वल है, एक्स वाई के इक्वल है, यानी कि, अ, एक्स वाई के प्लेस पे क्या हम ए बी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो देखिए ये जो एक्स वाई है ना, इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख देंगे, ए बी, यहाँ पे आ जाएगा ए बी का स्क्वायर। फिर वैसे ही वाई जेड के इक्वल में क्या है, बी सी, यानी वाई जेड के प्लेस पे हम लोग बी सी लिख देते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बी सी का स्क्वायर। ओके, और इधर एक्स जेड पहले से है, रहने दो। और यहाँ पर यह सब हमने कहाँ से लिखा, कंस्ट्रक्शन से लिखा, यहाँ पे बता दीजिएगा फ्रॉम कंस्ट्रक्शन, ठीक है।
अब उसके बाद हमें क्या करना है, तो देखो यहाँ पर A B square plus B C square given में देखिएगा ये किसके इक्वल है, ए सी स्क्वायर के इक्वल है ना, यानी इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, ए सी लिख सकते हैं, ए सी का स्क्वायर। तो देखिएगा इधर एक्स जेड स्क्वायर तो पहले से ही है, अभी A B square plus B C square इसके प्लेस पे हम लोग लिख देंगे ए सी का स्क्वायर, ठीक है। और ये हमने कहाँ से लिखा, गिवन से लिखा, यहाँ पे लिख दीजिएगा फ्रॉम गिवन, ठीक है। अब उसके बाद इधर ध्यान से देखो हमें क्या करना पड़ेगा। अच्छा यहाँ पे हम कर क्या रहे हैं, ये कैसे प्रूव होगा पहले आप समझ लीजिए। देखिए अगर दो ट्रायंगल्स हैं हमारे पास और दोनों अगर कॉन्ग्रुएंट आते हैं, सुनना बातों को ध्यान से, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल आप लोगों ने पढ़ा है ना, तो अगर दो ट्रायंगल्स हैं और दोनों कॉन्ग्रुएंट अगर होते हैं तो उनके जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स होते हैं ना, जैसे कि करस्पॉन्डिंग साइड्स और करस्पॉन्डिंग एंगल्स, वो दोनों भी आपस में क्या हो जाते हैं, कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे करना क्या है, जैसे ये वाला ट्रायंगल क्या है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ओके। तो अगर मैं ये दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट ला दूँ, ओके, मतलब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए तो फिर हम बोल सकते हैं अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो ये भी राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा, है ना। क्योंकि देखो अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे तो इनके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स या फिर करस्पॉन्डिंग साइड्स है वो भी आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। यानी अगर ये वाला एंगल 90 डिग्री का है तो इस वाले ट्रायंगल में ये जो एंगल बी है, एंगल वाई का करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, एंगल बी, ये भी 90 डिग्री का हो जाएगा। और यही तो हम लोगों को लाना था, यानी हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं, इन दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर ला रहे हैं, ठीक है। अब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर कैसे आएंगे, तो इसके लिए हमने कई सारे टेस्ट देखे हैं। यहाँ पर हम कौन सा टेस्ट यूज करेंगे, side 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 test of congruency. यानी अगर दो ट्रायंगल्स में उसके तीनों भी साइड्स क्या होते हैं, करस्पॉन्डिंग साइड्स आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं, तो फिर हम उन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट बोल सकते हैं by S S S test, यानी कि साइड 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 टेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इन दोनों ट्रायंगल्स में आपको समझाती हूँ, सुनो। यहाँ पर हमने क्या देखा, ये जो ए बी है ना, ये हमने कंस्ट्रक्शन किया, ए बी जो है ये एक्स वाई के इक्वल है, मतलब वही कॉन्ग्रुएंट है। फिर ये जो बी सी है, बी सी वाई जेड के कॉन्ग्रुएंट है। अगर मैं मतलब यहाँ पे दो साइड, दो करस्पॉन्डिंग साइड्स तो कॉन्ग्रुएंट आ चुके हैं, अगर मैं तीसरी वाली साइड को भी कॉन्ग्रुएंट ला दूं, यानी ए सी कॉन्ग्रुएंट हो जाए किसके, एक्स जेड के, तो फिर हम बोल सकते हैं साइड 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 टेस्ट से कि these two triangles are congruent, यानी दोनों ट्रायंगल्स क्या है, आपस में कॉन्ग्रुएंट है। तो हम यहाँ पे क्या ला रहे हैं, ए सी और एक्स जेड को इक्वल ला रहे हैं, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे एक्स जेड का square which is equal to A C का स्क्वायर, ये तो आ चुका है ना। अब उसके बाद क्या होगा, अगर मैं ये स्क्वायर हटा दूं तो मेरा काम हो सकता है, एक्स जेड और ए सी ये दोनों आपस में क्या आ जाएंगे, इक्वल आ जाएंगे। तो देखिएगा ये, ये स्क्वायर हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। तो हम इधर लिखेंगे taking square root on both side, square root on both sides, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से ये जो स्क्वायर है वो गायब हो जाएगा। देखो ये इस तरीके से आएगा ना रूट के अंदर, आपको पूरा ही समझा देती हूँ, और ये भी रूट के अंदर आ जाएगा, अब क्या स्क्वायर से रूट कैंसिल, स्क्वायर से रूट कैंसिल, यानी कि यहाँ पर क्या बचा, X Z which is equal to A C. Okay, समझ में आया? तो बताइए यहाँ पर कौन सा टेस्ट आ जाएगा। देखो यहाँ पे इसका करस्पॉन्डिंग साइड एक्स वाई इक्वल है, फिर बी सी का करस्पॉन्डिंग साइड वाई जेड इक्वल है, और एक्स जेड का, एक्स जेड का करस्पॉन्डिंग साइड ए सी भी इक्वल है। यानी हम लोग, अ, side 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 test से क्या बोल सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल्स आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो देखिएगा अभी हम इधर लिख देंगे कि triangle A B C is congruent to triangle, कौन सा ट्रायंगल, एक्स वाई जेड। बताइए कौन सा टेस्ट आएगा, तो by S S S test. ठीक है, इस टेस्ट से हम बोल सकते हैं कि these two triangles are congruent. और अगर ऐसा है तो फिर इसके जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स हैं वो भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, यानी कि अगर ये वाला एंगल 90 डिग्री का है तो ये एंगल भी हो जाएगा 90 डिग्री का, और यही तो हम लोगों को लाना था। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि देयरफॉर एंगल ए बी सी है ना, एंगल ए बी सी ये किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल एक्स वाई जेड के इक्वल हो जाएगा, यानी कि 90 डिग्री का हो जाएगा, है ना। यही तो हम लोगों को लाना था ना। चलो नेक्स्ट स्टेप में लिख देंगे। यहाँ पे इसका कारण लिखिएगा, corresponding angles of congruent triangles. Okay, अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे हम लिख देंगे नीचे कि therefore angle A B C which is equal to 90 degree, क्योंकि एक्स वाई जेड कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है, इसीलिए एंगल ए बी सी भी कितने डिग्री का हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा। और यही हम लोगों को प्रूव करना था। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये जो converse ऑफ Pythagoras theorem है इसको हमने प्रूव कर दिया पूरा अच्छे तरीके से। तो इसको भी आप लोग समझ लीजिएगा, क्योंकि converse ऑफ Pythagoras theorem इसका भी यूज़ हम लोग कई बार क्वेश्चन के अंदर करते हैं। ठीक है, कई सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जहाँ पर हमें इसकी भी ज़रूरत पड़ती है। तो याद रखिएगा Pythagoras theorem का ही अपोजिट क्या होता है, converse ऑफ Pythagoras theorem होता है। ओके, तो यहाँ पर फाइनली चैप्टर नंबर 2 के सारे theorems कंप्लीट होते हैं और लेसन नंबर 1 के भी सारे theorems को हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग जो हमारा अगला लेसन है यानी कि चैप्टर नंबर 3 सर्कल, उसके जो theorems हैं उनको देखेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, ध्यान रखना अपना और पढ़ाई करते रहो। चलो बाय एवरीवन।